दोस्तों ये जो देख रहे हो पूरा सेंसर यूरिनल का सेट है, जहाँ ये जो मेरे हाथ में है ये सेंसर है और ये है बल्ब जिससे पानी कंट्रोल करके निकालेगा। पर इसका इनलेट आउटलेट आप लोगों को दिखाता हूँ। इसका एक छोटा सा वीडियो इंस्टाग्राम में रील्स डाला हूँ, जहाँ से आप खुद चेक कर सकते हो कैसे इनलेट आउटलेट होता है। ये जो आप देख रहे हो नेट, ये है मेरा इनलेट, मतलब टैंक से पानी आएगा। जो यहाँ आप प्लाग देख रहे हो, इधर से निकलने वाला है पानी और इस नेट से पानी फिल्टर होकर इधर से आउटलेट होगा और यूरिनल में जाएगा, जो यहाँ पर कनेक्ट होने वाला है यूरिनल का इनलेट। ओके, तो सबसे पहले हम सेंसर जो है बैटरी लगा लेते हैं इसमें, तभी सेंसर काम करेगा। तो इसमें चार बैटरी आता है, लेकिन थोड़ा सा अलग सिस्टम है। ये यूरिनल जो है सबसे अलग है, बहुत सारे में बॉक्स आता है जो रिपेयरिंग किया जाता है, बट इसका आप सिस्टम देखेंगे ना पूरा तो थोड़ा आप भी चौंकेंगे। और यहाँ जो है ये नट है, साथ में मिलता है, इसे टाइट कर देना पड़ेगा अच्छे से ताकि बैटरी खुल कर ना पड़ जाए। अब जो है सेंसर का नट वाइसर सब निकाल लेते हैं, उसके बाद इसे हम यूरिनल में फिट करेंगे। इसमें दो वाइसर और एक नट रहता है, एक वाइसर पहला रह जाएगा सेंसर के साथ और उसे लगा देना पड़ेगा इसके साथ। और यहाँ राइटिंग जो है स्ट्रेट करके आप लगाइए और इस साइड से आप नट टाइट कर दीजिए। बाकी चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि plumbing का ऐसा बहुत सारा वीडियो आ चुका है जो काफ़ी इन्फॉर्मेशन है और काफ़ी सारा आता रहेगा। बाकी वीडियो को जरूर लाइक करिएगा ताकि हमें भी खुशी मिल सके। और बाकी ये देख लीजिए Glocera इटालियन है, तो इसे स्ट्रेट इस तरीके से रखना पड़ेगा आपको और स्ट्रेट देखकर यहाँ पर इसे आप टाइट कर दीजिए। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। ये जो है स्प्रेडर है, मतलब इससे पानी फैला के फैलता है। यहाँ आप ध्यान से देखिए, इसमें होल जैसा दिख रहा है पतला सा, तो इसे आप इस तरीके से यहाँ रखेंगे और इसे नीचे रखकर टाइट कर देंगे, मतलब होल जो है आपका नीचे होना चाहिए। अब करेंगे हम यूरिनल मेजरमेंट। तो ये है वाइसर जिसे हम यूरिनल में पहले फिट कर देंगे, उसके बाद मेजरमेंट करेंगे। तो यहाँ इसे हम लगा देते हैं नॉर्मली फिलहाल, और आउटलेट में कनेक्शन करेंगे। ये जो है दो इंच यूपीवीसी लाइन है। उससे पहले जो है हम प्लाग खोल लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी एक्सटेंशन निपल या फिर एल्बो लगाना पड़ेगा सीमेंट देकर। तो चलिए सबसे पहले मेजरमेंट का जो सिस्टम होता है कुछ हम दिखाते हैं। पहले हम निकालेंगे एल्बो का सेंटर दीवार से। अब वैसे ही ऊपर एक जितना मेजरमेंट हो रहा है उतना मैं, मैं यहाँ मार्किंग कर लेता हूँ। ये मार्किंग मैं इसलिए किया ताकि मेरा यूरिनल जो है वो स्ट्रेट हो। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, इसे मैं सेंटर में बैठाया, एल्बो के सेंटर से पूरा स्ट्रेट मार्किंग किया। अब जो है वाइसर यहाँ लगाता हूँ और इसमें मैं यूरिनल फिट कर देता हूँ। इससे मेजरमेंट आपका स्ट्रेट होगा और परफेक्ट होगा। तो इसे हम सेंटर में रखते हैं मार्किंग का यूरिनल को। अब देख लीजिए आप पूरा स्ट्रेट हो चुका है। उसके बाद चारों साइड आप मार्किंग ले सकते हो। उसके बाद करेंगे यूरिनल को पलटी और करेंगे मेजरमेंट। यहाँ देख लीजिए दो रेक बोल्ट है, सॉरी इसे हुक बोलते हैं। तो हुक इस तरीके से लगाना है जितना अंदर जा रहा है दोनों साइड। फिर सेंटर मेजरमेंट कर लीजिए, 170 एम एम मेरा यहाँ हो रहा है, मतलब 170।
और दूसरा मेजरमेंट है, यहाँ पर इस तरीके से जो होल देख रहे हो ना आप, उस होल के सेंटर में बिल्कुल रखिए। कोई भी स्ट्रेट चीज़ ले लीजिए, यानी कि एक्सो ब्लेड से भी आप इस तरीके से सेंटर रखिएगा। और उसके बाद जो है यहाँ आप टॉप मेजरमेंट कर लीजिए। रख कर यहाँ आप देख लीजिए 250 mm सेंटर हो रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, ऊपर टॉप से यहाँ 250 mm सेंटर में मार्किंग करेंगे और उसके बाद जो है स्ट्रेट और एक मार्किंग यहाँ कर लेते हैं। ओके, अब यहाँ पर जो है मेरा 170 mm हो रहा था तो उसे डिवाइड करके इधर मैं मार्किंग कर लूँगा और 170 mm इस तरीके से बैठा कर मैं इधर भी मार्किंग कर लूँगा। अब ये हो गया मेरा एक ड्रिल का मार्किंग। उसके बाद फिर नीचे यहाँ इस तरीके से मैं सेंटर में ये होल कर लूँगा सभी। फिर इसे हम फिट करके कुछ बेहतरीन बातें जानाते हैं। तो ये हो चुका है फिट। और ये जो है हुक है ना, इसे आप अगर दो एम एम डाउन करते हो ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर दो एम एम डाउन हो जाता है या फिर आप हो जाता है, ऊपर होता है तो आपको ग्राइंडर में क्या है उसका टॉप कटिंग करना पड़ेगा। अगर हल्का सा ऊपर होता है तो हल्का सा घीस कर ग्राइंडर में ऊपर की साइड कटिंग कर दी। तो इसमें दो एम एम तीन एम एम अप डाउन पाँच एम एम भी अप डाउन होगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
अब चलिए देखते हैं फिटिंग करके। यहाँ फिटिंग करते हैं और यहाँ आप लोगों को दिखाते हैं अगर प्रॉब्लम होता है तो। तो ये मैं फिटिंग किया, अब यहाँ पर देख लीजिए हल्का सा गैप है। तो ये जो गैप है इसे किस तरीके से आप बैठाएँगे दीवार में, सिंपल है, इसे निकालना है और इसे जो है हल्का हल्का सा दोनों क्लैम्प को दीवार के साइड अंदर थोड़ा सा ठोक कर बैठा देना है, हल्का हल्का सा इधर। ओके, अब मैं नीचे एल्बो लगा देता हूँ, एक्सटेंशन निपल लगेगा तो ये भी लगा दिया। जो यूरिनल के साथ ये एल्बो आता है तो इसे हम यहाँ पर लगा देंगे, सीमेंट जरूर लगाइएगा। और यहाँ आप ध्यान दीजिए मैं फ्लांच नहीं दिया हूँ क्योंकि अब चलिए यूरिनल सेटिंग करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम ये कनेक्शन पाइप लगाएंगे। ओके, इसमें वाइसर ऑलरेडी कंप्लीट है। ये लगाने से पहले ये जो टाइट कर रहे हो उससे पहले स्प्रेडर अच्छे से टाइट कर दीजिएगा, नीचे पीछे साइड जो होल है वो देखकर, नहीं तो वो घूम जाएगा।
अब बल्ब में नेट वाला इनलेट है और वो आउटलेट है।
ये नेट में आपका टैंक का पानी आके ढुकेगा। ओके, और इसमें आपका ये कनेक्शन पाइप हो जाएगा। इसमें आप ध्यान से देखिए, इसमें इनलेट आउटलेट का लिखा हुआ कोई ऑप्शन नहीं है, तो हम इसे पहले यहाँ पर कनेक्शन कर देते हैं। और वीडियो को लाइक करना आपकी फ़र्ज है। और यहाँ देख लीजिए ये जो है दो फुट का लंबा कनेक्शन पाइप है, इसे हम इस इनलेट बल्ब में लगाएंगे। ओके, तो यहाँ पर जो है इसका कैटलॉग नहीं है। और ये जो स्प्रेडर है, सेंसर है, इस सब खोलने के लिए बहुत ही परेशानी कब होगा, जब बिगड़ेगा, क्योंकि इसका बॉक्स सिस्टम नहीं है। अब ये जो पाइप है यहाँ पर कनेक्शन हो जाएगा आपका टैंक का लाइन में। तो हम इसे पहले पूरा सेटिंग कर लेते हैं। और ये जो आपका जेक देख रहे हो केबल कनेक्शन, तो इस सब जो है आपको शायद समझ में नहीं आएगा, फिर भी दिखा रहा हूँ। इसका एक लॉक सिस्टम है, उसे देखकर आप इस तरीके से लगा दीजिएगा, प्रेस कर दीजिए, हो जाएगा। एक बल्ब से कनेक्शन हुआ और एक जो है आपका सेंसर और बैटरी से कनेक्शन होगा।
अब ये बैटरी कितना दिन चलेगा मुझे भी आइडिया नहीं है। अब ये सब सारा एक जगह में सेटिंग करके रखना पड़ेगा और फिर फिटिंग करना पड़ेगा, यही सबसे बड़ा मुश्किल का चीज़ है। अब जो है ये सिलिकॉन मैं यहाँ लगा दिया, ओके। अब इसके ऊपर भी हम सिलिकॉन लगा देंगे, हल्का हल्का सा गैप है तो लीकेज हो सकता है, इसके वजह से सिलिकॉन लगा दिया। अब यहाँ और एक चीज़ आप देख लीजिए, सिलिकॉन तो लगा दिया, बाई चांस अगर आप नहीं भी लगाते हो या फिर लीकेज होता है तो नीचे से जो आपका ऑप्शन है तो आप हाथ गलाकर वहाँ से रिपेयरिंग भी कर सकते हो। बट इसका सेंसर सिस्टम बहुत ही गलत दिया, जो काफ़ी ऊपर है और नीचे से हाथ गला कर करना पॉसिबल नहीं है। तो हम कनेक्शन पाइप अब टाइट कर लेते हैं, उसके बाद इसे हम फिटिंग करते हैं और पानी चालू करके दिखाते हैं। तो शायद आप ऐसा यूरिनल पहले देखे हो जो ऑटोमेटिक तो होगा, बट इसका काम जो है रस्सी से बांध के करना पड़ रहा है एक, और इसका सिस्टम ऐसा है अगर कभी बिगड़े तो पूरा यूरिनल खोलना पड़ेगा, ये बहुत गलत चीज़ है। तो इसे हम पहले फिटिंग कर लेते हैं। ये यूरिनल में मुझे सिर्फ एक ही चीज़ अच्छा लगा और एक चीज़ बुरा। अच्छा जो है सबसे पहले बता देता हूँ, जो ये फिटिंग करने के बाद इसका जो साइड फिनिशिंग है, जो टाइल्स से चिपक के बैठता है, वो काफ़ी फिनिशिंग है, जिसमें वाइट सीमेंट सिलिकॉन कुछ देना नहीं पड़ेगा।
यहाँ एक पाइप कनेक्शन पाइप आ रहा था तो उसे हाथ डाल के एडजस्ट करना पड़ रहा था तो इसकी वजह से कैमरा नहीं ले पाया।
ओके, और दूसरा जो ख़राब चीज़ है, जो सेंसर अगर प्रॉब्लम होता है तो यूरिनल पूरा खोलना पड़ेगा। बाकी लुकिंग में काफ़ी अच्छा है। मैं काफ़ी दिन बाद आया हूँ पानी टेस्टिंग कराने के लिए। जो यहाँ पर आप देख लीजिए, लाइट हल्का सा जला और ये निकला पानी। सबसे कमाल की बात क्या है मालूम है, इस बाथरूम में तीन चीज़ लगा है और तीनों का तीन मैं वीडियो बनाया हूँ, शायद आप लोगों को पता नहीं है। तो चलिए पानी देख लिए हो, अब थोड़ा सा कैमरा घुमाते हैं, देख लीजिए। और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसा वीडियो नहीं देखे हो तो बाकी सारा इस बाथरूम का जरूर देख लीजिए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, दूसरे तक पहुंचाइए। फिर मिलने की कोशिश करूंगा आप लोगों के पास किसी दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।